कांग्रेस तो कुछ दिनों पहले अपने चुनावी गोहना पत्र को जन्ता के बीच रखा है और उन्होंने ऊपर सीशक दिया है हम निभाएंगे मैं आज किसी से सुरुआत करना चाहता हूँ कि कांग्रेस जो कहती है वो करती नहीं है श्री राहूल गंधी दुनिया में सबसे ज़ादा जूट बोलने वाले राजनेता है मद्पेश शत्तिजगर राजिस्थान में कई चुनावी वादे कांग्रेस दिखिये थे उनमें से एक बचन दिया था बचन पत्र कहा था हूँ कि हम सरकार में आदे ही दस दिन के अंदर किसानों का सारा कर्ज माफ कर देंगे अब 106 दिन हो गए उन्होंने ये भी कहा था कि दस दिन में अगर कर्ज माफ नहीं किया तो हम 11 दिन मुख मंत्री बदल देंगे और दूसरा मुख मंत्री करजा माफ करेगा और उन्होंने जो कहा था उसके 30 सेकर्ड के वीडियो के लिए आपको दिखाना चाहता हूं कॉब्स्थ पारी गार क चीप मिनिष्थरों मंदे प्रवेश एक साव पक, तक घर्जा माफ करेगा और अब पहाने अचाहता है अब पहाने अब लाज्डा के अचाहता जाने कस यागे कॉम्रेस पार्टेस अगुम्रेस चीप ने चाप पढ़ा राप तरिया एक और फंदा सेकेंड है एक और का विडियो के रिप्टेस्ट क्या वाकिन नहीं? दस कॉम्रेस पार्टी की सर्थान आएगी आप दस दिना एक, दो, तीन, चाप, पांचे, साल्दा रौधर्स और जैसे ही अमारी सर्थान ने आए मैं आपको बतारा हूँ मैंने कमा लगाची जएक शक्ते बोला मुझे कंदा कमा लगाची ने जो भाइदा किया था, आउने जो भाइदा किया था वो हमने पुरा है अब ये कॉंग्रेश के राज़ी एज़ेट स्री राहुल गांदी जी कह रहेट और कितनी बेसर्मी और कांचिटेंस के साथ जूट बोला इसका उधारण मंद्रप देश के मुख्मंद्री का किसानों को ये संदेश हैं किसानों को मद्रप देश मोबाइल मेसेज कर रहें एसे मेस कर रहें और उसमें किसानों का नाम लिखके लाखों किसानों के किया महिरस कुमार दाकर जी जैकिसान फसल रिंड माफी होजना में आपका आविदन मिला है लोग सबाद चुनाओ आचार सहींता के कारण आपकी रिंड माफी अभी स्विक्रित नहीं हो पाई है चुनाओ के बाद सीग्र स्विक्रित की जाएगी एक पालिटी के राश्टियत तर छिदावा कर रहे हैं कि 6 गंडे में माफ उनका मुक्रमंत्री कह रहा है कि अब लोग सबाद चुनाओ के बाद रिंड माफी की जाएगी अब आचार सहींता रिंड माफी में कभी बाद हट नहीं बनते हैं अब किया जा सकता है लेकिन करना नहीं है मद्पदेश 36 करो राजिस्थान में अब इस्तितिये हैं कि किसानों को बैंक के नोटिस मिल रहे हैं ये उदारनाज मैं आपको दिखा रहा हूँ कर्ज कर्ज है दान नहीं चुकाना बढ़ेगा और किसानों से बसूली की प्रिटियां चल रहे हैं एक तकीफ की बात यह है कि एक अपरिल से लागों किसान डिफाल्टर हो गये हैं और डिफाल्टर होने के कानड़ अगले खाल बीच का कर्दा उनको नहीं मिलेगा अब इस्तिति मद्पदेश के ये हैं कि किसान आत्म PacG cha करने पर मद्पदेश का किसान मजबूर हो रहा है बंदपलेस दौनों है कि हम 4000 रुपया देरोजवारी भंत्ता नोजवान को देंगे नहीं दिया गया वादा की यादा 36 इसकर में सड़ा बंदी करेंगे नहीं की गई वादा की यादा के नोजवानों को रोजवार देंगे और आगे फिर बंदर पकड़वाओ और रीच नजवाओ ऐसे रोजगार की अफ़सर सुझाए जा रहे हैं यह मैंने इसलिए कहा कि फिर एक घौफ्ट्रा पर थी और वादा ने वाले का वादा यह कांग्रेस ऐसी है जो कभी वादे पूरे ने करती है बिहार में मैं अभी देख क्या रहा हूँ आज दरबंगा में हम लोग थे जो उस्ता है मैंने जन्दा में देखा मैं पूरे विश्वास के साथ कहता हूँ कि बिहार में भी एंडिये पिछली बाहर से जादा सीट प्राप्त करके नया रिकार्ट कायम करेगा और देख में भी पूरी बाहुमत की सरकार अकेली भारती जन्दा पार्टी बाहुमत प्राप्त करेगी नेकित एंडिये के साथ हम पिछली सीटों से भी जादा सीटें प्राप्त करके सरकार बनाएंगे प्राप्त करें प्राप्त करें ती कारे प्राप्त करें देह करेंगे